त॑ फ्रेंड्स वागत है आपनो चान पूर्णा किचिन में ठैंड्स आज की हमारी रेस्पी गआर की बड़ी भाली फली ये गआर की फली जो होती है वह इस तरीके की होती है मैंने आपको दिखाने के लिए छोड़िए थी आगे से मैंने इसकी नोग को काट दिया है और हम इसको खास से इस तरीके से तोड़ते जाएंगे और देखिए इसमें जो बीच ये कच्चा होता है बिल्कुल मैं आपको दिखाती हूँ ये बीच इस तरीके का होगा तो ये बहुत ही स्वाधिश्ट बनती है और हमें इस तरीके से इसको तोड़ लेना है नहीं तो आप इसे चाकु से भी काट सकते हैं मैं सब काट लूँगी और ये मैंने एक आलू लिया है आलू डानने से इसका स्वाध बहुत ही अच्छा आता है ये बिगार आलू से भी बनाई जा सकती है लेकिन मैं इसमें एक आलू डालू आप लोगों से मेरी रिक्वेश्ट है अगर आपने यहीं तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब कर लिजे लाइक कीजिए जादे से जादे शेयर कीजिए और घंटी वाला बटन जिरूर दमाएं क्योंकि मैं जो भी वीडियो अप्लोड करू वो सबसे पहले आपके पास तक पहुचें तो चलिए इसके मसाले भी देख लेते हैं जाले हम डालेंगे यह मैंने आधा चम्मच धनिया पॉर्डर लिया है यह आधा चम्मच गरम मसाला पॉर्डर लिया है थोड़ी सी मैंने सूखी मेथी दाना लिया है और यह एक चुखाई चम्मच भोना जीरा पॉर्डर लिया है यह दो हरी मिर्चे लिये जिसको मैंने काट लिया है यह आधा चम्मच कुट्टी लाल मिर्च लिए और आधा चम्मच हल्दी लिए मिर्च को आप कम या ज्यादे अपने स्वाथ के अकोर्डिंग डाल सकते हैं यह मेरे पाल बड़ा प्यास था अगर छोटे हो तो आप दो काट लिए यह आपकी इच्छा के उपर है यह मैंने एक प्याच काटा है चलिए अब सब जी बनाना शुरू करते हैं चलते हैं गैस की तरफ गैस पर मैंने कडाई रख लिए गैस का फ्रीम आउल है अब मैं इसे सर्सो के तेल में बनाऊंगी आप इसे किसी भी और में बना सकते हैं मैं इसमें दो से तीन बड़े चमच ऑईल डालूंगी हम इसका धुआ निकलने देंगे जब सर्सो के तेल में धुआ अच्छे से निकल जाता है तब इसकी सबची स्वाथ बनती है अच्छे से गरम हो चुका है इसमें खूब धुआ निकल लिया है अम मैं थोड़ा सा इसे ठंडा कर लूंगी गैस का फ्लेम इस समय बंद कर दू थंडा हो चुका है अब हम इसमें मेथी दाना डाल देंगे मैं इसमें डाल दूंगी और क्यास को हम इसे गुलाबी होने तक धूलूंगे मैं इसमें डाल दिये अब मैं इसमें थोड़ा सा पानी डालूंगी अब मैं थोड़ा सा गरम मसाला इसमें डालूंगी अब थोड़ा बाद मित के लिए छोड़ दूंगी बाद में डालूंगी थोड़ा सा अब हम इसमें डालेंगे फली नमक आप अपने स्वाथ के नुशा अड़ालें अब भाद थोड़ा सा इसमें पानी डालेंगे में अब हम इसको ढग देंगे अब हम इसको ढग देंगे और इसको हम बीज़वीच में देखते रहेंगे जो है हमारा लोपे रहेगा अब इसमें पांस से दस मिनट और लगेंगे बनने में इसे फिर से ढग देती हूँ मैं देख लेते हैं तब दी हमारी बन तुकिए देखें मैं आप कोसको भी खाती हूँ यह हमारी बिल्कुल गली तुकिए अब मैं इसमें डालूँगे अमचूर पॉडर यह मैं थोड़ा सा इसमें अमचूर पॉडर डालूँ और एकसी के साथ यह गर्म मसाला इसका फ्लेम बन कर देती हूँ और इसको सर्व कर लेती हूँ पॉडर की फली की सब्ची बन कर तयार है आप भी इससे जरूर बनाएं चलिए मिलते हैं फिर एक और नई वीडियो में